नाजरीन आदाब। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की इस तालीमी नशिस्त में शोबे तबीयात की जानिब से मैं डॉक्टर प्रिया हसन आपका खैर मकदम करती हूँ। हमने इससे पहले इल्म मनाजिर में बात की थी कि किस तरह रोशनी मौजों और ज़र्रात दोनों की तरह बर्ताव करती है और चूँकि रोशनी एक मौज या वेव है, वो मौजों की खसूसियात को ज़ाहिर करती है, जैसा कि इंटरफेरेंस और डायफ्रैक्शन। और इंटरफेरेंस और डायफ्रैक्शन की मदद से ही हमने साबित किया था कि रोशनी एक मौज है। सभी किस्म की मौजें इंटरफेरेंस और डायफ्रैक्शन को ज़ाहिर करती है, जैसे कि आवाज़, बरखी, मक़नातीसी। आज हम तक़तीब या Polarization के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि इससे हमें रोशनी के बारे में क्या ख़ास मालूम हुआ। आइए पहले दो किस्म के मौजों के बारे में बात करते हैं, अर्जी या ट्रांसवर्स एंड तूली या लॉन्गिट्यूडनल वेव्स। मौजों में एक सिमत होती है जिसमें ज़र्रात एहतिज़ाज़ करते हैं और एक सिमत होती है जिसमें मौजें सफ़र करती है। आवाज़ की मौजों के लिए ये दोनों एक ही सिमत में हैं, जो आप फिगर या शक्ल में देख सकते हैं। इसे हम लॉन्गिट्यूडनल वेव्स या तूली मौजें कहते हैं। पर जब आप पानी में पत्थर फेंकते हैं तो ये दो सिमत उमुदी या परपेंडिकुलर होते हैं। पानी के ज़र्रात ऊपर नीचे एहतिज़ाज़ करते हैं और मौज बाहर की तरफ सफ़र करती है। इसे हम अर्जी या ट्रांसवर्स वेव्स कहते हैं। Polarization या तक़तीब सिर्फ ट्रांसवर्स वेव्स में हो सकता है। आवाज़ की मौजों को हम पोलराइज नहीं कर सकते हैं। और इसी तरह हमें मालूम हुआ कि रोशनी एक ट्रांसवर्स वेव है। असल में रोशनी एक अर्जी, बरखी, मक़नातीसी मौज है। इसमें तीन सिमतें या वेक्टर्स है, ई बरखी, बी मक़नातीसी और के मौज के सफ़र का सिमत। गैर तकतीब मौजों में के का मुतय्यन सिमत है और ई और बी बेतरतीब सिमत में होते हैं। शर्त सिर्फ ये है कि किसी भी वक्त तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो। अगर किसी भी तरह से हम ई या बी वेक्टर को मुतय्यन कर सके तो रोशनी तकतीब या पोलराइज हो जाती है। अगर ई या बी वेक्टर की नोक सीधी लकीर बनाता है तो इसे खती तकतीब या लीनियरली पोलराइज्ड लाइट कहते हैं। अगर ई या बी वेक्टर की नोक दायरा बनाता है तो इसे दायरी तकतीब या सर्कुलरली पोलराइज्ड लाइट कहते हैं, या तो दाएं या बाएं हाथ यानी लेफ्ट और राइट सर्कुलरली पोलराइज्ड लाइट। गैर तकतीब रोशनी को हम तीर या नुक्तों से जाहिर करते हैं जो हर सिमत में है। तकतीब या पोलराइज्ड लाइट को हम एक तीर से जाहिर करते हैं जो एक ही सिमत बताता है। हमारी आंखों से हम रोशनी की तकतीब नहीं देख सकते हैं। ये शायद इसलिए है कि सूरज की रोशनी में जज़वी तकतीब है, पर कई कीड़े जैसे शहद की मक्खियाँ पोलराइज्ड रोशनी देख सकते हैं। इससे ये कोई भी सिमत की पहचान कर सकती हैं। और हम भी तकतीब रोशनी को कई तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि तकतीब या पोलराइज रोशनी से हम अर्जी या ट्रांसवर्स और तूली या लॉन्गिट्यूडनल मौजों में फ़र्क बता सकते हैं। सन ग्लासेस या धूप की ऐनक तकतीब रोशनी का इस्तेमाल करके गैर ज़रूरी इनकासी रोशनी को काटता है। थ्री डी मूवीज़ या पिक्चर को देखने के लिए हम पोलराइज ग्लासेस इस्तेमाल करते हैं। कई साल पहले पोलराइज़र से इंस्टेंट फ़ोटोग्राफ्स भी लिए जाते थे। आइए देखेंगे कि किस तरह से हम चार मज़ाहिर के ज़रिए तकतीब रोशनी पैदा कर सकते हैं। पहला इनकासी रोशनी या रिफ्लेक्शन, दूसरा तरसील या ट्रांसमिशन, तीसरा दोहरा इनताफ या डबल रिफ्रैक्शन और चौथा बिखरना या स्कैटरिंग। इनकासी रोशनी या रिफ्लेक्शन, ब्रूस्टर्स लॉ। जब गैर तकतीब रोशनी किसी इनकासी सतह पर वाक़ होती है तो रोशनी को दो हिस्सों में हल किया जा सकता है। एक हिस्सा जो प्लेन से पैरेलल है उसे पी लाइक पोलराइज्ड कहते हैं और जो उमूदी है उसे एस लाइक कहते हैं। ये दोनों हिस्से अपने आप पोलराइज्ड होते हैं आमतौर पे ये दोनों जुड़ जाते हैं और हमें गैर तकतीब रोशनी मिलती है। अगर हम ये दोनों को अलग कर सकते हैं तो पोलराइज्ड लाइट पा सकते हैं। एक खास जाविया या एंगल होता है जिस पर इनकासी हिस्से में 15% एस कंपोनेंट होता है और रिफ्रैक्टेड रे में दोनों एस और पी कंपोनेंट्स होते हैं। तो इस तरह से हम दोनों कंपोनेंट को अलग करके पोलराइज्ड लाइट हासिल करते हैं। आइए इस जाविये का वैल्यू पता करें, थीटा पी क्या है। अब हमें मालूम है by Snell's law sine I by sine R is equal to N two by N one, जहाँ एन टू और एन वन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। ये है आई है साइन थीटा पी जो ब्रूस्टर्स एंगल है। तो हम लोग शक्ल में अगर देखते तो आप देखिए theta P plus 90 plus R is equal to 180. Therefore, R is equal to 90 minus theta P. इसको इसमें सब्स्टिट्यूट करेंगे तो we get sin theta P, चूँकि थीटा पी आई है, divided by sin of 90 minus theta P, which is equal to sin theta P divided by cos theta P, which is equal to tan theta P. तो थीटा पी जो है which is equal to N2 by N1. तो theta P is equal to tan inverse of N2 by N1 और इसी को हम कहते हैं ब्रूस्टर्स एंगल थीटा पी। एक पोलराइजर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.33 है। ब्रूस्टर्स एंगल क्या होगा और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होगा? बाय ब्रूस्टर्स लॉ हमें मालूम है कि theta P is equal to tan inverse of N, यानी कि tan inverse of 1.33 which is equal to 53.06। Angle of refraction के लिए हम इस्तेमाल करेंगे that theta P plus R is equal to 90 और therefore R is equal to 90 minus theta P and therefore which is equal to 90 minus 53.06 which is equal to 36.94 degrees. ये है मेरा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन।
ये तरीके में सिर्फ 15% रोशनी हमें मिलती है। इसका इस्तेमाल कई जगहों में होता है, जैसे कि रोशनी को कम करने सनग्लासेस में, और लेज़र्स में जहां हम चाहते हैं कि रोशनी पोलराइज्ड हो तो हम आईने ब्रूस्टर्स एंगल पे रखते हैं। पोलराइजर्स या तकतीब नामे वो होते हैं जिससे एक ही सिमत के एहतिज़ाज़ गुजर सकते हैं, और इसीलिए जब गैर तकतीब रोशनी उस पर पड़ती है तो उसे सिर्फ एक ही सिमत के एहतिज़ाज़ की तरसील होती है और तकतीब रोशनी निकलती है, बाकी सिमतों को रोशनी जज्ब हो जाती है। 1809 में मैलिस ने यह तजुर्बा किया और देखा कि रोशनी जब पोलराइज़र से निकलती है तो उसकी शिद्दत मुख्तलिफ होती है। अगर रोशनी और पोलराइज़र के बीच का जाविया या एंगल थीटा है तो मैलिस लॉ को इस तरह बयान करेंगे। रोशनी की शिद्दत बढ़ती है as the square of the cosine of the angle between the plane of transmission of the analyzer and the plane of the polarizer. दो पोलरॉइड्स ए और बी को ऐसा रखा गया है कि उनके ट्रांसमिशन एक्सिस के बीच का जाविया थीटा है। अगर ट्रांसमिटेड रोशनी की शिद्दत 0.75 आई नॉट है, जहां आई नॉट रोशनी की शिद्दत है, तो थीटा पता कीजिए। मैलिस लॉ से हम जानते हैं कि I is equal to I naught cos square theta, which is equal to 0.75 is equal to cos square theta, यानी कि cos square theta is equal to 0.75, तो थीटा का वैल्यू होगा 30 डिग्रीज। आज हमने तकतीब रोशनी के बारे में बात की और देखा कि किस तरह से हम उसे पैदा कर सकते हैं, पहले इनकासी रोशनी या रिफ्लेक्शन से और दूसरा तरसील या ट्रांसमिशन के ज़रिए। अगली बार हम बात करेंगे पोलराइज्ड लाइट को किस तरह से डबल रिफ्रैक्शन के ज़रिए पैदा कर सकते हैं। मज़ीद जानकारी के लिए आप दिए गए किताबों का इस्तेमाल कर सकते हैं और अगली बार फिर मिलेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।